हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत चैनल में। Current affair set number five आज हम लोग पढ़ेंगे। इसके पहले सेट नंबर वन से लेकर फोर तक करवा दी, जो नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दे दिया गया, वहाँ से हमारे Current Affairs का सेट नंबर वन से लेकर सेट नंबर फोर तक देख लें। और साथ ही साथ हमारे चैनल जाइएगा प्लेलिस्ट में, वहाँ पे आपको सेट वन टू थ्री फोर का वीडियो आपको मिल जाएगा। प्रत्येक सेट में ट्वेंटी क्वेश्चन करवाया जाता है, जो कि प्रत्येक प्रतियोगिता परीक्षा में कंपटीशन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चार से पाँच प्रश्न पूछ लिए जाते हैं Current Affairs से। तो इसी के चलिए वीडियो में स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। वीडियो को आप जरूर से जरूर शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य देखें, ताकि बहुत कुछ फायदा हो सके। प्रत्येक दिन हमारा आप एक Current Affairs देखें ट्वेंटी क्वेश्चंस का। प्रत्येक सेट में हम ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके सामने लेके आते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित होगा जब आप परीक्षा दीजिएगा कंपटीशन का कोई भी। और हाँ, चैनल में अगर फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लें और वीडियो अच्छा लगे लाइक करके अधिक से अधिक इसको शेयर करें। और भी किसी टाइप का वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर करें, उसका नेक्स्ट टाइम वीडियो हम अवश्य बनाएंगे। आइए देखिए स्टार्ट कर, देखिए नंबर फर्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टार्ट करेंगे। वो देखिए आपका है टी एन कृष्णन, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, मीन्स डेथ हो गया है, मृत्यु हो गया, किस क्षेत्र से संबंधित थे? T N Krishnan, option A संगीत, बी राजनीति, सी फिल्म, डी खेल। बताइएगा टी एन कृष्णन जिनका क्या है अभी कुछ समय पहले डेथ हो गया है, वो किस क्षेत्र संबंधित है? ऐसे प्रश्न आपको परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। तो उनका संबंधित था ऑप्शन नंबर ए संग, संगीत संबंधित था। टी एन कृष्णन का हाल ही में डेथ हो गया है, उनका संबंधित संगीत के क्षेत्र से था। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू कहता है भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन को किस देश में मंत्री बनाया गया है? भारतीय मूल की क्या नाम देखी है, प्रियंका राधाकृष्णन को किस देश की क्या बनाया गया है, मंत्री बनाया गया है, वो आपको नाम बताना। ये है भारतीय की, जो कि बनाया गया है प्रियंका राधाकृष्णन को मंत्री बनाया गया है कौन से देश में? Option A America, B Australia, C Singapore, D New Zealand.
तो आंसर कर लिए होंगे। यहाँ जो है आपका हो जाएगा option number D New Zealand. Priyanka Radhakrishnan को न्यूजीलैंड देश में मंत्री बनाया गया है जो भारतीय मूल की रहने वाली है। आइए कुछ समझते दोस्तों न्यूजीलैंड के बारे में। देखिए न्यूजीलैंड का आपका हो जाएगा कैपिटल वेलिंगटन, न्यूजीलैंड का हो जाएगा आपका करेंसी वहाँ का डॉलर है। न्यूजीलैंड का संसद का नाम है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और न्यूजीलैंड का जो प्रेजेंट टाइम में जो वहाँ का प्राइम मिनिस्टर है उसका नाम है जेसिंडा जर्डन, जो है न्यूजीलैंड का प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर है। जानकारी मिल जाती है आपको क्वेश्चन नंबर टू से याद रखिएगा, प्रियंका राधाकृष्णन को न्यूजीलैंड देश में मंत्री बनाया गया है जो भारतीय मूल की रहने वाली है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अब थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड का था दोस्तों, फ्रांस में खेली गई अलेक्सिस वेस्टीन इंटरनेशनल मुक्केबाजी टूर्नामेंट में किस भारतीय मुक्केबाज ने स्वर्ण पदक जीता? फ्रांस में खेली गई क्या है अलेक्सिस वेस्टीन इंटरनेशनल मुक्केबाजी टूर्नामेंट हुआ था फ्रांस में, किस भारतीय मुक्केबाज ने क्या किया, स्वर्ण पदक जीता है? Option A Amit Panghal, B Vijender Singh, C Geeta Phogat, D Deepa Karma Karmakar. तो जीता है आपका अमित पंघाल ने जीता है। फ्रांस में खेली गई एलेक्सिस वेस्टीन इंटरनेशनल मुक्केबाजी टूर्नामेंट जो है उस भारतीय मुक्केबाज का नाम जिसने जीता है स्वर्ण पदक, उसका नाम है अमित पंघाल। अब देखिए फ्रांस में हुआ है तो फ्रांस का देखिए हो जाएगा आपका कैपिटल पेरिस, फ्रांस का आपका देखिए मुद्रा का नाम हो जाएगा करेंसी का नाम यूरो, फ्रांस का आपका जो है संसद का नाम है नेशनल असेंबली, फ्रांस का प्रेजेंट टाइम में भी है प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन और फ्रांस का प्रेजेंट टाइम में हो जाएंगे प्राइम मिनिस्टर अभी जीन कैस्टेक्स, जीन कैस्टेक्स जो है यहाँ के प्रेजेंट टाइम में फ्रांस के वो जो है प्राइम मिनिस्टर हैं। जानकारी मिल जाती है क्वेश्चन नंबर आपको थर्ड से। इस कारण से वीडियो को हमारे देखेंगे बड़ी तरीके से जानकारी आपको और भी तरह के डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से जानकारी आपको मिल जाएगी। आइए बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर का आता है, बहुत important क्वेश्चन है। वन डे देखिए छूट गया है, आप जरा ध्यान दीजिएगा, वन डे यहाँ पे हो जाएगा डे यहाँ पे, ठीक है, वन डे कर लीजिएगा, वन डे।
वनडे मैच में सर्वाधिक अंपायरिंग करने वाले अंपायर क्या कर लीजिएगा, वनडे कर लीजिए, छूट गया यहाँ पे। वनडे मैच में सर्वाधिक अंपायरिंग करने वाले अंपायर हैं। Option A Derry Harper, B Srinivas, C Aleem Dar, D Neil Warden. तो बताना है कि वनडे जो कि 50 ओवर का मैच होता है, वनडे मैच, सबसे ज्यादा अंपायरिंग करने वाले अंपायर का आपको नाम बताना। सबसे ज्यादा जो है वो अंपायरिंग किए हैं मैच में, उस अंपायर का आपको नाम बताना है। सबसे ज्यादा अंपायरिंग करने वाले उनका नाम देखिए है अलीम डार, मीन्स 4 का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट आंसर कि वनडे मैच सर्वाधिक सबसे अधिक अंपायरिंग करने वाले अंपायर का नाम है आपका अलीम डार। याद कीजिएगा, सबसे मैक्सिमम सबसे ज्यादा जो है अंपायरिंग करने वाले रिकॉर्ड बनाए हैं कौन, अलीम डार। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। 5 का डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020 किससे प्राप्त हुआ है? एक अवार्ड का नाम है डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020 किससे प्राप्त हुआ है? Option A Satish Mishra, B Urvi Das, C Ashutosh Gangal, D doctor CP Thakur. ये आपका डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड बीस बीस जो है ऑप्शन ए मिला है सतीश मिश्र को ये अवार्ड प्राप्त हुआ है। डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड प्राप्त हुआ है सतीश मिश्र को ये अवार्ड प्राप्त हुआ है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण आपको परीक्षा प्रतियोगी के लिए है। अब देखिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। आईपीएल के इतिहास में पहली बार कौन सी टीम 10 विकेट से हारी है? मात्र पहली बार एक ऐसी टीम है जो कि आईपीएल के इतिहास में 10 विकेट से हारी है, पूरी पूरी 10 विकेट से उसने हार गया। ठीक है, तो आईपीएल जान लीजिएगा, पहले फुल फॉर्म होता है आईपीएल का इंडियन प्रीमियर लीग। कभी-कभी फुल फॉर्म पूछ सकता है आपको आईपीएल का, तो इंडियन प्रीमियर लीग होता है आपका आईपीएल का। और अभी प्रेजेंट टाइम में जो है आईपीएल वो आपका यूएई में हुआ, मतलब कह सकते हैं संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में जो है ये अभी हाल ही में अक्टूबर में स्टार्ट हुआ था, सितंबर में आपका स्टार्ट हुआ था और जो है आपका 10 नवंबर को उसका फाइनल मैच हुआ था आईपीएल का। तो 2020 का जो है आईपीएल वो कहाँ हुआ, यूएई में हुआ था। और जो है कौन सी टीम जो है 10 विकेट से हारी? Option A Delhi, B Chennai, C Mumbai, D RCB.
आप लोग बहुत पता होगा इसका सही उत्तर क्या होगा। तो आईपीएल के इतिहास में पहली बार वो टीम जो है वो चेन्नई जो है 10 विकेट से हारी। अभी तक जितना भी आईपीएल हुआ था कभी भी चेन्नई जो है 10 विकेट से नहीं हारी थी। इस बार आईपीएल में चेन्नई जो है 10 विकेट से हार गई और वो हराने वाली टीम थी आपकी मुंबई। और मुंबई जो है ये प्रेजेंट टाइम में जो आईपीएल था थर्टीन सीजन का आईपीएल, वो मुंबई जो है पांचवा बार जो है आईपीएल खिताब अपने नाम करने में सफलता पाई है रोहित शर्मा के कैप्टन में। जानकारी आपको इतना भी प्राप्त हो जाती है क्वेश्चन नंबर छः से। और ऑरेंज कैप का हकदार जो थे वो केएल राहुल जो है ऑरेंज कैप का हकदार थे, जिन्होंने 670 रन मारा था। और साथ ही साथ पर्पल पैक कैप का हकदार जो है कगिसो रबाडा का, जिसने कुल मिला के मैक्सिमम थर्टी विकेट जो है अपने नाम झोली में डाला था। तो आईपीएल इतिहास में सबसे पहली बार पहली बार दस विकेट से हारने वाली टीम का नाम देखिए वो चेन्नई सुपर किंग है, जिस, जिसके कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी को जाना जाता है, जो मुंबई ने उसे दस विकेट से हराया था। एक और टीम जो है 2020 में दस विकेट से हारी थी, उस टीम का नाम आपका जो है जान लीजिएगा किंग्स इलेवन पंजाब भी जो है दस विकेट से इस बार हारी थी, जो कि हराने वाले टीम का नाम है चेन्नई, जो कि 171 मारी थी और इसमें दस विकेट से वाटसन डुप्लेसिस ने जीत के मार के जो है जिता दिया था। और जब चेन्नई मात्र 140 रन मारी थी, मुंबई जो है लगातार बिना विकेट खोए 10 विकेट से जीत हासिल कर ली थी। तो जानकारी मिल जाती है क्वेश्चन नंबर छह। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन सेवन कहता है एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, जितने भी क्वेश्चन आपके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन मोस्ट important है। A Seema Mustafa, B Chandan Bagchi, C Rajat Sharma, D Prabhat Joshi. बताना है friends editors guild of India का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है option number A Seema Mustafa को एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष बनाया गया, उसका नाम है सीमा मुस्तफा। याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, सीमा मुस्तफा को एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष बनाया गया। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट कहता है टेलीकॉम कंपनी ने महिला सुरक्षा एवं घरेलू हिंसा को नियंत्रित करने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? मोबाइल ऐप का लॉन्च बनाना है, पता का नाम बताना है उसका। तो टेलीकॉम कंपनी किसके लिए? तो महिला की सुरक्षा के लिए, वुमेन का कैसे सुरक्षा किया जाए, बचाव के लिए, घरेलू हिंसा को क्या है कंट्रोल करने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया, उसका आपको नाम बताना है।
ऑप्शन ए नारी शक्ति, बी सशक्त महिला, सी मातृत्व अंबर, डी माई अंबर। तो टेलीकॉम कंपनी ने महिला सुरक्षा के लिए जो ऐप, मोबाइल ऐप लॉन्च किया है उसका नाम है option number D my Amber. जो है एक ऐप लॉन्च किया है कि मोबाइल ऐप का लॉन्च का नाम है माई अंबर, जो कि महिला सुरक्षा के लिए घरेलू हिंसा को नियंत्रित करने के लिए उस ऐप का नाम है माई अंबर। याद रखिएगा, परीक्षा में कुछ भी आपको पूछ सकता है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। नाइन कहता है सलाइनेक्स ट्वेंटी के नाम से भारत और किस देश संयुक्त सैन्य अभ्यास 2020 किया? क्या है? सलाइनेक्स ट्वेंटी के नाम से भारत और किस देश ने संयुक्त सैन्य अभ्यास 2020 किया है? ऑप्शन ए थाईलैंड, बी संयुक्त अरब अमीरात को बोलते हैं यूएई, सी ऑस्ट्रेलिया, डी श्रीलंका। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी श्रीलंका। तो सलाइनेक्स ट्वेंटी के नाम से भारत और श्रीलंका ने संयुक्त सैन्य अभ्यास 2020 किया है। आइए जानते हैं अब श्रीलंका के कुछ बात। श्रीलंका जब आंसर आया है कुछ जानेंगे श्रीलंका के बारे में। देखिए श्रीलंका का आपको है कैपिटल श्री जयवर्धने कोर्ट, जो श्रीलंका का कैपिटल है। श्रीलंका की बात किया जाए करेंसी का नाम श्रीलंकाई रुपया है। श्रीलंका की बात किया संसद का नाम तो पार्लियामेंट है। श्रीलंका की बात किया जाए प्रेजेंट टाइम में प्रेसिडेंट तो गोताबाय राजपक्षे है। और श्रीलंका की बात किया जाए प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर तो वहाँ का महिंद्रा राजपक्षे है। प्रेसिडेंट है गोताबाय राजपक्षे, और अगर बात किया जाए प्राइम मिनिस्टर तो महिंद्रा राजपक्षे है प्रेजेंट टाइम में श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर। फिर मिल जाती है क्वेश्चन नंबर नाइन से। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। तो टेन कहता है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2020 का थीम है। क्या है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, इंटरनेशनल लिटरेसी डे का आपको थीम बताना है। ऑप्शन ए व्यक्ति, समाज और समुदाय के लिए साक्षरता, बी साक्षरता और बहुभाषावाद, सी विलुप्त हो रही भाषा का संरक्षण, डी साक्षरता और समृद्धि। सबसे जानेंगे पहले अब अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया कब जाता है। ये प्रत्येक 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। इसका आपको 2020 का थीम बताना है। थीम का कोई भी आपको एग्जाम में थीम से भी क्वेश्चन पूछ लिया करता है, इस दिवस का थीम क्या था।
सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, साक्षरता और बहुभाषावाद अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का थीम था। याद रखिएगा, साक्षरता और बहुभाषावाद इसका एक थीम था। और प्रत्येक 8 सितंबर को इंटरनेशनल लिटरेसी डे, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाई जाती है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। 11 कहता है कौन सा देश फेम स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है? कौन सा देश फेम स्कैन, स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है? ऑप्शन ए जापान, बी चीन, सी फ्रांस, डी सिंगापुर। तो फेम स्कैन करने वाला पहला देश आपका ऑप्शन नंबर डी सिंगापुर देश बन गया है, फेम स्कैन करने वाला पहला देश। आइए कुछ समझते हैं सिंगापुर के बारे में। देखिए सिंगापुर का हो जाएगा आपका कैपिटल सिंगापुर। सिंगापुर की आपका करेंसी का नाम है डॉलर। सिंगापुर का वहां का आपका संसद का नाम होगा संसद। और सिंगापुर का प्रेजेंट टाइम में बात किया जाए प्रेसिडेंट, तो सिंगापुर होगा आपका हलीमा याकूब। और सिंगापुर का बात किया जाए प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर वहां का ली सेन लुंग प्रेजेंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर हैं सिंगापुर का। रखना है आपको क्वेश्चन नंबर 11। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। 12 कहता है किस राज्य सरकार ने सिविल सेवा में 33% स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया? बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा, वीवीआई भी कर लीजिए क्वेश्चन को, कि कौन राज्य सरकार ने है सिविल सेवा में सिविल सर्विस के लिए 33% स्थान सिर्फ महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया है। उस तैंतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट में सिर्फ महिलाओं को, लड़कियों लोगों को ही दी जाएगी, उसके अलावा जितना बचेगा सब दिया जाएगा किसको, जेंट्स लोगों को। मतलब इतना परसेंट जो आरक्षित कर दिया है कौन से राज्य सरकार ने? Option A Haryana, B Bihar, C Telangana, D Punjab. बताइए दोस्तों कौन ऐसा जो है वो कर दिया है किसके लिए? तो 3% महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया गया है, वो आपको राज्य का नाम बताना है।
वो आपका देखिए पंजाब किया है। मोस्ट इंपोर्टेंट देखिए आपका है पंजाब, देखिए नॉर्थ में स्थित आपका है। तो पंजाब सरकार ने सिविल सेवा में 33% स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया है। आइए अब समझते हैं कुछ पंजाब के बारे में। देखिए पंजाब का कैपिटल है आपका चंडीगढ़। देखिए पंजाब आपका निर्माण हुआ था 1 नवंबर 1966 को पंजाब का निर्माण हुआ था। पंजाब में कहा जाए प्रेजेंट टाइम में गवर्नर श्री वीपी सिंह बदनौर पंजाब में प्रेजेंट टाइम के गवर्नर हैं। और बात किया जाए पंजाब के प्रेजेंट टाइम में यहाँ का सीएम जो है चीफ मिनिस्टर, तो श्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जो है यहाँ के प्रेजेंट टाइम में वो चीफ मिनिस्टर हैं। जानकारी मिल जाती है आपको क्या चीज क्वेश्चन नंबर 12 से। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। 13 कहता है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? Means national milk day. National milk day कब मनाया जाता, सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शन ए 22 नवंबर, बी 26 नवंबर, सी 28 नवंबर, डी 25 नवंबर। तो प्रत्येक साल राष्ट्रीय दूध दिवस नेशनल मिल्क डे आपका ऑप्शन नंबर बी 26 नवंबर को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। राष्ट्रीय दूध दिवस नेशनल मिल्क डे सेलिब्रेट किया जाता है 26 नवंबर को। भी आपको याद रखिएगा कि मिल्क जो है डे मनाया जाता है 26 नवंबर को। अगर बात किया जाए मिल्क के बारे में, देखिए मिल्क का रंग देखिए सफेद जो होता है वो केसिन के कारण से मिल्क का दूध जो है आपका दूध जो है वो सफेद होता है। अगर बात किया जाए दूध जो दूध का रंग जो पीला होता है उसमें पाया जाता है कैरोटीन के कारण से दूध का रंग पीला होता है। मिल जाती है क्वेश्चन नंबर 13 से। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। 14 कहता है दोस्तों यूएनओ की रिपोर्ट के आधार पर जलवायु आपदाओं से प्रभावित होने वाले देश में भारत का स्थान है। देखिए यूएनओ को होगा फुल फॉर्म आपका यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन होगा फुल यूएनओ का फुल फॉर्म। ऑप्शन ए प्रथम, बी द्वितीय, सी तृतीय, डी चतुर्थ। बताना है यूएनओ रिपोर्ट के आधार पर जलवायु आपदाओं से प्रभावित होने वाले देश में भारत का प्रथम, भारत का जो है को कितने नंबर का स्थान है। तो भारत देखिए तृतीय स्थान में, मतलब भारत जो है थर्ड पोजीशन में स्थित है। यूएनओ रिपोर्ट के आधार पर जलवायु आपदाओं में प्रभावित होने वाले देश का भारत जो है थर्ड पोजीशन में है, मींस थर्ड नंबर पर है, थर्ड पोजीशन में। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की ओर।
पंद्रह कहता है नीलामी सिद्धांत के आधार पर 2020 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है। क्या है? नीलामी सिद्धांत के आधार पर 2020 का अर्थशास्त्र कहते हैं इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किसे हुआ है? ऑप्शन ए पॉल और Milgrom, B Roger Penrose, C Charles Rhodes, D Harvey J Alter. तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला है ऑप्शन नंबर ए पॉल और मिलग्राम को। नीलामी सिद्धांत के आधार पर 2020 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पॉल और मिलग्राम को प्राप्त हुआ है। याद कीजिएगा, ये भी कभी भी पूछ सकता है नोबेल पुरस्कार जो है वर्तमान में अर्थशास्त्र में किसे दिया गया है, तो कहना होगा पॉल और मिलग्राम को नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। कुल मिला के छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दी जाती है। फर्स्ट हो गया आपका देख लीजिए अर्थशास्त्र, सेकंड आपका लिटरेचर इसको बोलते हैं साहित्य, थर्ड आपका दिया जाता है चिकित्सा क्षेत्र में, फोर्थ दिया जाता है आपको केमिस्ट्री साइंस क्षेत्र में, फिफ्थ दिया जाता है भौतिकी फिजिक्स क्षेत्र में, और आपका लास्ट दिया जाता है छठा आपका शांति आने की पीस के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दी जाती है। कुल मिला के छह फील्ड में, छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दी जाती है। ये भी याद रखना आपको बहुत जरूरी है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। सोलह कहता है एवा मुर्टो को किस देश का एक दिन के लिए प्रधानमंत्री अक्टूबर 2020 में बनाया गया है? एवा मुर्टो को किस देश का मात्र एक दिन के लिए प्रधानमंत्री मीन्स प्राइम मिनिस्टर अक्टूबर 2020 में बनाया गया? Option A Finland, B Belarus, C Colombia, D Ukraine. तो उससे ऑप्शन नंबर ए फिनलैंड का एवा मुर्टो को एक दिन का प्रधानमंत्री अक्टूबर बीस में बनाया गया था। वो देश का नाम देखिए फिनलैंड। किसे बनाया गया? एवा मुर्टो को। मात्र एक दिन का बनाया गया था प्राइम मिनिस्टर का नाम, वो देश का नाम है फिनलैंड। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सेवनटीन कहता है फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन की ओर से भारत के कितने समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है? फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन की ओर से भारत के कितने समुद्र तटों को क्या है ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है? ऑप्शन ए छह, बी सात, सी आठ, डी दस।
तो कुल मिला के आठ समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है। भारत के आठ समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग के चुना गया है फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन की ओर से। और रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए आते नेक्स्ट, आप देखिए करंट अफेयर क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर आते हैं। एटीन क्वेश्चन में देखिए, आपको नाम सुने होंगे रामविलास पासवान का, जिनका हाल ही में डेथ हो गया, निधन हो गया है। ये छह प्रधानमंत्री के मंत्रिमंडल में शामिल थे। जिनमें से वो प्रधानमंत्री कौन थे जिनके मंत्रिमंडल में शामिल नहीं थे? मतलब छह प्रधानमंत्री के रूप में वो काम किए हुए, मात्र एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर जिसके रूप में वो काम नहीं किए थे, उनका नाम बताना है। Option A Manmohan Singh, B Atal Bihari Vajpayee, C P V Narasimha Rao, D H D Deve Gowda. चारों देखिए प्राइम मिनिस्टर का नाम है, तीन प्राइम मिनिस्टर में वो काम किए, एक प्राइम मिनिस्टर में काम नहीं किए, उसका नाम आपको बताना है। तो हो जाएगा आपका option number C PV Narasimha Rao के समय वो मंत्रिमंडल में काम नहीं किए, जब वो प्रधानमंत्री थे तो पीवी नरसिंह राव के समय काम नहीं किए थे, मतलब कि मनमोहन सिंह के रूप में काम किए जब थे वो, अटल बिहारी वाजपेयी जब थे भारत के प्राइम मिनिस्टर उसमें भी काम किए, तो एच डी देवगौड़ा के समय भी वो काम किए थे रामविलास पासवान। इसका सही उत्तर हो जाएगा पीवी नरसिंह राव। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। नाइनटीन कहता है एट अक्टूबर 2020 को भारतीय वायुसेना ने अपनी स्थापना का कौन सा वर्षगांठ मनाया है? आठ अक्टूबर 2020 को भारतीय वायुसेना, याद रखिएगा प्रत्येक आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। मिस कह सकते हैं एयरफोर्स डे जो है प्रत्येक एट अक्टूबर सेलिब्रेट किया जाता है। वो कौन सा वर्षगांठ मनाया, मतलब कितना स्थापना मनाया वो? ऑप्शन ए पचहत्तर, बी बेरासी, सी छियासी और डी अठासी। तो अगर भारतीय वायुसेना दिवस जो है अपना अट्ठासियां एट्टी एट्थ वर्षगांठ मनाया है। तो आप समझ सकते हैं कि ये इसका स्थापना कब हुआ था। अभी क्या चल रहा है आपका बीस बीस चल रहा है। अब इधर देखिए बीस हो गया, उधर देखिए अब कितना हो गया साठ हो गया, बीस अस्सी हो गया। आप कर सकते हैं कितना 1932 में कर सकते हैं आप, 1932 में जो है इसका स्टेब्लिश्ड हुआ था। आप उससे निकाल सकते हैं, देखिए 32 हो गया आपका इधर से, तो कुल मिला कितना हो गया ये अट्ठासीवां जो है वो अपना मनाया है। याद रखिएगा इसका स्थापना भी 1932 में हुआ था, उसे निकाल सकते हैं आराम से कि अट्ठासीवां जो है अपना वायुसेना दिवस वर्षगांठ मनाया। आइए बढ़ते हैं आज का लास्ट और बीसवां क्वेश्चन, ट्वेंटी क्वेश्चन है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए फ्रेंड्स, लाइक करके अधिक से अधिक इसको शेयर कर ताकि और भी लोग करंट अफेयर की जानकारी प्राप्त कर सके बहुत ही आसान तरीके से। और उसी टाइप का वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें, कमेंट कीजिएगा तो आने वाले समय में उसको वीडियो हम अवश्य बनाएंगे आपके लिए, लेकिन आप कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर।
तो आज ट्वेंटी क्वेश्चन है सीबीआई। अब देखिए सीबीआई की बात आया, सीबीआई जान लीजिए full form, Central Bureau of Investigation CBI का फुल फॉर्म होता है कि किस पूर्व महानिदेशक ने चीफ आत्महत्या कर लिया है, मतलब खुद अपने आप को सुसाइड कर लिया, किस सीबीआई ने, पूर्व महानिदेशक थे। Option A Ashwini Kumar, B Rakesh Asadhana, C Joginder Singh, D K P S Gill. तो आत्महत्या जो करने वाले महानिदेशक थे सीबीआई के पूर्व, उनका नाम है option number A Ashwini Kumar. बहुत ही नाम फेमस सुने होंगे, बहुत अच्छा ये काम किए थे सीबीआई के रूप में, पूर्व महानिदेशक थे, चीफ थे, मेन थे, इसने आत्महत्या कर लिया, उसका नाम है अश्विनी कुमार है। तो आज का ये सेट फाइव का आपका Current Affairs का लास्ट क्वेश्चन, बीसवां क्वेश्चन था, हम लास्ट कर रहे हैं। अगर कोई टाइप का क्वेरी चाहिए, किसी टाइप का कोई प्रॉब्लम आपको है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें दोस्तों, और लाइक करना ना भूलें। बहुत ही मेहनत तरीके से वीडियो हम बनाते हैं आपके सामने, प्रत्येक दिन पे हर सेट में आपको 20 क्वेश्चन Current Affairs करवाते हैं, हर साथ जो कोई और कोई जानकारी हम आपको दे दिया करते हैं ताकि आपको और भी जानकारी प्राप्त हो सके बहुत आसान तरीके से। तो आपको डेली बेसिस पे मात्र आधा घंटा का समय देना है लगभग, और आपको बहुत जानकारी मिल जाएगी 20 क्वेश्चंस की। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के लिए आपको thank you.